Hello everyone and welcome back to Pharmacy India. आज की इस क्लास में हम करने वाले हैं प्रोटीन्स का वन शॉट। देखिए ये जो चैप्टर है यहाँ से किसी भी तरीके का क्वेश्चन आ सकता है, अमीनो एसिड से क्वेश्चन बन सकता है या फिर प्रोटीन के किसी भी पार्ट से। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये नोट्स चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले और जानते हैं कि प्रोटीन्स क्या होते हैं। प्रोटीन्स ऑर्गेनिक है कि इनऑर्गेनिक है? सिंपल सी बात है, इसके अंदर कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, तो ये क्या है? It is a organic molecule. Organic molecule. अब प्रोटीन्स क्या हमारी बॉडी में बनता है या बाहर से? तो कहेंगे कि दोनों। It can be form in our body और नहीं, मे बी या फिर नहीं, क्योंकि हर दोनों तरीके के आप कह सकते हो कि एसेंशियल नॉन एसेंशियल, ये दोनों प्रोटीन्स ऐसे हैं, ये दोनों चीजें ऐसी हैं जो आपकी बॉडी के अंदर भी बनती है, आपको बाहर से भी नहीं लेनी पड़ती है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। और प्रोटीन्स की जो मोनोमेरिक यूनिट है वो है अमीनो एसिड। अमीनो एसिड जब आपस में जुड़ते हैं बहुत सारे, तब जाकर एक प्रोटीन का स्ट्रक्चर तैयार होता है। चलिए शुरुआत करते हैं अमीनो एसिड से। क्या है ये? Monomeric unit of monomeric units of protein. Monomeric units of protein, ये जब जुड़ेंगे आपस में तब जाकर प्रोटीन का एक स्ट्रक्चर तैयार होता है। Amino acids are the organic compound containing the basic amino group, जिसको आप NH2 कहते हो, कार्बोक्सिलिक होता है, जिसको COOH कहा जाता है। ठीक है, तो ये दो चीजें होती हैं। स्ट्रक्चर आपके सामने है। देखो जितने भी अमीनो एसिड होते हैं, 20 होते हैं टोटल, तो यहाँ लिख लीजिए total amino acids will be 20। ठीक है, तो देखिए जितने भी आपके पास 20 के 20 अमीनो एसिड है, सबका स्ट्रक्चर सेम होगा यहां तक। क्या मतलब है इसका कि ये जो आर ग्रुप है इसको आप अलग-अलग तरीके से अपने अकॉर्डिंग इसको हटाकर कोई और लगा दीजिए। हर एक अमीनो एसिड का अलग आर होता है। सबसे सिंपल, सबसे आप आसान जो सिंपलेस्ट अमीनो एसिड होता है that is glycine. Glycine में क्या होगा? COOH है, C है, NH2 है, फिर H और एक और H आ जाता है। ठीक है, ये सिंपलेस्ट अमीनो एसिड होता है। इसके बाद सबका जो लेवल है वो थोड़ा सा बढ़ता जाता है, जिसके अंदर आप ये वाला जो ग्रुप है आर ग्रुप, इसको हटाकर दूसरा कोई भी ग्रुप आप ऐड कर सकते हो अमीनो एसिड के अकॉर्डिंग।
तो ये इनका फॉर्मूला होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। All amino acid have common structural feature. क्या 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 होते हैं अभी अभी मैंने आपको बताया है। सबसे पहला अमीनो ग्रुप है, ठीक है, इसी के साथ कार्बोक्सिलेट ग्रुप है जिसका सी ओ ओ माइनस है, मतलब क्या एच कहाँ गया? अब आप सोच रहे होंगे कि एच कहाँ गया, अरे जब बॉन्डिंग होती है तो एच वहां से रिमूव कर लिया जाता है, ठीक है जी। इसके बाद hydrogen bonding to the same carbon atom, ये भी मैंने आपको दिखाया है। लेकिन क्या चीज अलग होती है, वो है आर ग्रुप, जो कि साइड चेन है जिसको आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो हर एक अमीनो एसिड के हिसाब से। ये बात हो गई अमीनो एसिड की। अब टोटल अमीनो एसिड मैंने 20 बताए हैं, ठीक है। अब वो सब सेम नहीं होते, कोई एसिडिक है, कोई बेसिक है, कोई एलिफेटिक है, ठीक है। किसी में आ, किसी के अंदर सल्फर ग्रुप प्रेजेंट होता है, किसी के अंदर हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होता है, कोई न्यूट्रल होता है। तो हम कैसे याद करें? तो इसके लिए आपके सामने ये जो टेबल है, बस इसको आप याद कर लीजिए। इसमें सबका नेचर दिया गया है और इसी के साथ ही साथ उनका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। तो फॉर्मूले से भी अगर क्वेश्चन आएगा, इसको याद कर लो, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। चलो सबसे पहले एनिलीन की बात करते हैं। एनिलीन सबसे छोटा होता है, आप समझ जाइए कि सबसे पहला बच्चा क्या होगा, है ना। C three H seven N O two इसका फॉर्मूला है। आप देखिए, मैं अगर ऐसे हर एक चीज का फॉर्मूला आपको बताने लगी तो बड़ा समय लग जाएगा, इसको आप खुद से याद कर सकते हो। एस्पैटिक क्या याद करना है, सबसे पहली चीज कि उसका नेचर क्या है, दूसरा उसका फॉर्मूला क्या है, बस ये याद कर लो, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इसको लर्न करने के लिए आप इसको एज इट इज आपने एक पेपर पे बना लीजिए, उसके बाद जहां आप जाते हो, तो जहां आप रोज बैठते हो, ठीक है, वहां लगा लीजिए, आते जाते चलते फिरते वहां लगा लीजिए, या फिर सबसे बढ़िया बाथरूम में लगा लो, है ना, वहां तो रोज जाना ही है, जाना ही है तो वहां लगा लो, समय मिलेगा, सब कॉन्शियसली वो ध्यान वहां जाएगा आपका, आपके दिमाग में वो चीजें सेट हो जाएंगी, बस यही तो चाहिए, ऐसे तो याद करते हैं फॉर्मूलाज। चलिए, तो ये है ट्वेंटी के ट्वेंटी अमीनो एसिड, और इनमें से कुछ स्पेशल भी है, जैसे है प्रोलीन। प्रोलीन एक इमिनो एसिड होता है, ठीक है, याद रखिएगा, ये रहा, proline is an amino acid, है ना। जैसे वेलिन है, वेलिन एक न्यूट्रल अमीनो एसिड है, ठीक है जी। तो ये कुछ स्पेशल अमीनो एसिड है जहां से डायरेक्ट सवाल आ सकता है। चलो अब सवाल उठता है कि जो essential non essential amino acid होते हैं इनको हम याद कैसे करें, हमसे याद नहीं होता है। छोटी सी ट्रिक है, सबसे पहली जो ट्रिक है असेंशियल अमीनो एसिड को याद करने की वो है प्राइवेट टिम हॉल। अब मैंने ए छोटा क्यों बनाया, क्योंकि ए से कुछ नहीं है, सिर्फ पूरा वर्ड करने के लिए मैंने ए यहाँ पर डाल दिया। प्राइवेट टिम हॉल, पी से बनता है फिनाइल एलेनिन, बी से बनता है वेलिन, टी से बनता है थ्रियोनिन, फिर दूसरे टी से बनता है आपका tryptophan, I for isoleucine, M for methionine, then H for histidine, L for lysine and L for दूसरे एल फॉर ल्यूसीन। तो ये है आपके पास नाइन असेंशियल अमीनो एसिड, ठीक है, नाइन एसेंशियल अमीनो एसिड। अब बात आती है नॉन एसेंशियल की, जो कि काफी सारे हैं जिनको याद करने में सबसे ज्यादा दिक्कत आती है। तो इसके लिए भी एक छोटी सी ट्रिक है। क्या है वो ट्रिक? देखो भाई, सबको टीवी में काम करने का बड़ा मन होता है, इच्छा होती है कि हम भी एक्टर बने, हमें भी एड्स में लिया जाए, ठीक है। तो इसी पे बेस्ड, इसी पे आधारित एक छोटी सी ट्रिक है। क्या है वो trick? Almost all girls go crazy after getting a television series promotion. ठीक है, ये ट्रिक है almost all girls go crazy after getting a television series promotion. ठीक है, तो हर एक वर्ड के पहले अल्फाबेट से, जैसे ए से बनता है एलेनिन, दूसरे ए से बनता है आर्जिनिन। ठीक है, तो इस तरीके से आप सारे के सारे जितने भी नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है वो याद कर सकते हो। दो ट्रिक आपके पास आ गई, दो निमोनिक आपके पास आ गया, इससे ज्यादा है ही नहीं, इससे ज्यादा कुछ याद करने की जरूरत ही नहीं है। एक दो बार आप पढ़ोगे आपको सारी चीजें लर्न हो जाएंगी। ठीक है, चलो दूसरी चीज की बात करते हैं, सोर्सेज की। तो हम सब जानते हैं कि अमीनो एसिड के बहुत सारे सोर्सेज होते हैं। ब्रोकली है, कैरेट है, ठीक है, cabbage, onion, cucumber, dry fruits, सारे के सारे तो है आपके घरों में पाए जाने वाली सब्जियां जहां से आपको अमीनो एसिड मिलता है। बात हो गई अमीनो एसिड की, क्या होता है, क्या उनके स्ट्रक्चर है, कैसे दिखाई देते हैं, क्या फॉर्मूला है। अब आते हैं प्रोटीन्स पे। चलिए फिर बात करते हैं प्रोटीन्स के क्लासिफिकेशन की, किस तरीके से आप प्रोटीन को क्लासिफाई करते हो। तो basically protein is divisible into two types of division. सबसे पहला है किसके बेसिस पर? कंपोजिशन के बेसिस पर, कि प्रोटीन्स के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट होता है, ठीक है, उसके कॉम्पोजिशन क्या है। दूसरा जो आप डिवीजन करते हो वो करेंगे स्ट्रक्चर के आधार पर कि क्या उनका स्ट्रक्चर होता है। तो सबसे पहले कॉम्पोजिशन के अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि प्रोटीन्स को कैसे हम डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले याद रखिएगा कि ये भी तीन पार्ट में डिवाइड होता है, जिसमें से सबसे पहला होगा सिंपल। सिंपल के कुछ एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं, जैसे एल्ब्यूमिन होता है, ग्लोबुलिन होता है, आपके प्लाज्मा प्रोटीन्स है दोनों, प्लाज्मा प्रोटीन्स। हिस्टोन होता है, डीएनए से रिलेटेड है हिस्टोन, अब सब समझ पा रहे होंगे कि कहाँ होता है हिस्टोन। स्क्लेरोप्रोटीन है, तो ये सारे के सारे सिंपल प्रोटीन्स की कैटेगरी के अंदर आते हैं। फिर बात करते हैं कॉन्जुगेट की। कॉन्जुगेट के भी कुछ एग्जाम्पल है, for example phosphoprotein, glycoprotein, nucleoprotein, chromoprotein, lipoprotein, ये सब के सब किसके एग्जाम्पल है आपके कॉन्जुगेट के, क्योंकि ये कॉन्जुगेशन में है। जैसे आपको फॉस्फोप्रोटीन दिखाई दे रहा है जिसके अंदर फॉस्फेट भी है, प्लस प्रोटीन भी है। ठीक है, तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो कि कॉन्जुगेट में क्या क्या चीजें आएँगी। एंड देन लास्ट होता है derived, which is again divisible into two parts. पहला होगा जिसके अंदर प्राइमरी, दूसरा होगा सेकेंडरी। ठीक है, प्राइमरी की बात करते हैं तो जैसे कोगुलेटेड प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, मेटा प्रोटीन्स होते हैं, ये सब के सब प्राइमरी प्रोटीन्स हैं। ठीक है, सेकेंडरी प्रोटीन्स के अंदर भी बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे प्रोटियोसिस है, पेप्टॉन्स है, है ना, प्रोटियोसिस, पेप्टॉन्स, इसी के साथ पॉलीपेप्टाइड है, पेप्टाइड्स होते हैं, ये सब के सब किसके अंदर आएँगे, सेकेंडरी डिराइव्ड प्रोटीन में। याद रखिएगा सेकेंडरी डिराइव्ड प्रोटीन के अंदर आते हैं ये सारे के सारे। फिर स्ट्रक्चर के आधार पर बात करें तो चार तरीके के, सॉरी तीन तरीके के होते हैं, fibrous, globular and then intermediate. तो ये है पूरा का पूरा डिवीजन, बड़ा ही आसान है। ये एक टेबल है, इसको आप एज इट इज छाप लीजिए, एज इट इज उतार लीजिए और एक एक करके सारी चीजें याद हो ही जाएँगी फिर, है ना। चलो उसके बाद एक एक करके बात करते हैं classification on the basis of biological function, यानी कि हमारी बॉडी में या फिर जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी बॉडी में जो भी प्रोटीन्स का फंक्शन है उसके अकॉर्डिंग हम कैसे डिवाइड करते हैं सारे के सारे प्रोटीन्स को। देखिए सबसे पहला होगा कैटालाइटिक। अब आप सभी लोग जानते होंगे कि कैटालाइटिक का नाम सुनते ही सबके दिमाग में क्या होगा, एंजाइम। एंजाइम क्या है? एंजाइम एक तरीके का प्रोटीन ही तो है, ठीक है, प्रोटीन ही तो है। एंजाइम के साथ साथ कोएंजाइम्स होते हैं जो साथ मिलजुल कर काम करते हैं, तो ये सब क्या है, दीज ऑल आर प्रोटीन्स। इसी के बाद स्ट्रक्चरल जैसे कोलेजन है, ठीक है, कोलेजन, इलास्टिन, केराटिन। कहाँ पाया जाता है केराटिन? हमारे बालों में, नेल्स में, ठीक है। कोलेजन फाइबर आपने नाम सुना होगा, मोस्ट अबंडेंट एनिमल प्रोटीन होता है। मोस्ट अबंडेंट एनिमल प्रोटीन कौन है? सेल्यूलोज है। तो याद रखिएगा बायोस्फीयर में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला होता है। इसके बाद न्यूट्रिएंट की बात करें तो जैसे कैसीन है, क्या है कैसीन? ये मिल्क में पाया जाने वाला प्रोटीन होता है, मिल्क प्रोटीन है ना, आपने नाम सुना होगा, कैसीन कन्वर्ट हो जाता है कैसीनोजन में जब दही बनती है। इसके बाद रेगुलेटरी की बात करें तो जितने भी आपकी बॉडी के अंदर हार्मोन्स पाए जाते हैं वो सब के सब क्या हैं, these all are regulatory proteins. Hormones क्या हैं? बहुत सारे हैं आपके पास, ठीक है, मैं सबका नाम तो नहीं लिखूँगी, जैसे F S H, L H, T R C H, ठीक है, तो ये सब के सब क्या है, these all are, uh, regulatory protein. फिर ट्रांसपोर्ट की बात करें तो हीमोग्लोबिन है ना, हम सबकी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन जो पाया जाता है, क्या काम है इसका? ट्रांसपोर्टेशन, किसका? ऑक्सीजन का, ठीक है। तो ये क्या है? ये आयरन कंटेनिंग प्रोटीन होता है, आयरन कंटेनिंग प्रोटीन की कैटेगरी में आएगा ये, ठीक है। और इसके बाद लास्ट है, सॉरी सेकेंड लास्ट है आपके पास कॉन्ट्रेक्टाइल एक्टिन, मायोसिन, ट्रोपोमायोसिन, ये सब क्या है? These all are contractile. ये क्या करते हैं? आपका जो स्केलेटल सिस्टम है, ठीक है, उसके साथ बाइंड करते हैं, उसके साथ अटैच होते हैं और आपकी बॉडी के मूवमेंट में, आपकी बॉडी के लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। इसके बाद डिफेंस, जो एंटीबॉडीज होती हैं बॉडी के अंदर, वो सब क्या है? These all are defence protein. तो ये है सारा का सारा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, किस तरीके से आप प्रोटीन को डिवाइड करते हो उनके काम के आधार पर। चलिए इसके बाद बारी आती है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, डिवीजन नहीं है, तो इस बात पे कंफ्यूज मत होना। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का क्या मतलब है? फॉर एग्जाम्पल हमारी बॉडी किससे मिलकर बनी है? सेल। सेल से टिश्यू बना, टिश्यू से ऑर्गन बने, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बना, तब जाकर बॉडी बनी है। उसी तरीके से प्रोटीन का जो पूरा स्ट्रक्चर है उसके अंदर भी कुछ ऑर्गेनाइजेशन की लेवल्स होती हैं। फॉर एग्जाम्पल पहला होगा प्राइमरी, प्राइमरी के बाद सेकेंडरी, सेकेंडरी के बाद टर्शरी, और टर्शरी के बाद होता है क्वाटर्नरी। तो ये चार लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है जिनके बारे में हमें बात करनी है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले डायग्राम देखकर आप समझ ही गए होंगे कौन सा है, प्राइमरी है, ठीक है। प्राइमरी सिंपल सी बात है कि जब दो तरीके के अमीनो एसिड आपस में कनेक्ट होते हैं, किसके, पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू, और क्या फॉर्म कर लेते हैं, एक लीनियर स्ट्रक्चर बना लेते हैं। उस लीनियर स्ट्रक्चर को प्राइमरी प्रोटीन कहा जाता है। जैसे ये है आपके सामने, ठीक है। Primary structure <clears throat> amino acid sequence in its polypeptide chain, जैसे एक अमीनो एसिड, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इस तरीके से ये अटैच्ड होंगे। बीच में क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड। यहाँ रखिएगा, सारे स्ट्रक्चर यहाँ रखिएगा क्योंकि आगे भी बहुत सारी चीजें काम आएँगी। तो ये होता है पूरा का पूरा structure of primary protein. Covalent peptide bonds, दो बॉन्ड के नाम मैंने यहाँ पर लिए हैं, कोवेलेंट पेप्टाइड बॉन्ड। ये बॉन्ड्स ऐसे हैं जो प्राइमरी स्ट्रक्चर को ऐसे के ऐसे ही रखते हैं, यानी कि उसकी स्टेबिलिटी प्रोवाइड कौन करेगा, कोवेलेंट पेप्टाइड बॉन्ड, याद रखिएगा। दूसरा होता है सेकेंडरी। अब ये था प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी स्ट्रक्चर है। प्राइमरी में ही पहले और चौथे इन दोनों के बीच में अगर आप एक बॉन्ड का फॉर्मेशन करवा दो तो आपके पास जो स्ट्रक्चर निकल कर आता है वो कौन है, वो सेकेंडरी टर्सरी, सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। This structure arises due to the regular folding of the backbone of the polypeptide chain due to the hydrogen bonding. ठीक है, पेप्टाइड बॉन्ड को नहीं छेड़ा है हमने, वो एज इट इज है। किसके बीच में हुई है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग इनके बीच में हुई है। This is known as hydrogen bonding. तो यहाँ पर तीन बॉन्ड के नाम आएँगे, covalent peptide and hydrogen bonding.
CO group and NH group of the peptide bond. ये हो गया आपके पास। हम्म, क्या करा हमने, एक स्ट्रक्चर था हमारे पास लीनियर स्ट्रक्चर, ठीक है। लीनियर स्ट्रक्चर की जो आपके पास बॉन्डिंग थी पेप्टाइड बॉन्ड की, वो हमने जोड़ी है आपस में। एनएच, आप समझिएगा अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर भी ध्यान में रखिएगा, NH2 होता है, COOH होता है, तो उन दोनों के बीच में हमें ये बॉन्डिंग करानी है, है ना। हाइड्रोजन बॉन्ड कब बनेगा, जब आपका जो NH2 ग्रुप है और CO ग्रुप है, इन दोनों के बीच में H नाम का ये बॉन्ड आएगा, तब आपके पास सेकेंडरी स्ट्रक्चर निकल कर आ जाएगा। इसके दो टाइप्स होते हैं, alpha helix and beta pleated sheets. Alpha helix की बात करें तो कुछ इस तरीके का होता है, बीटा प्लेटेड शीट्स ऐसी नहीं होती है। कैसी होती है फिर देखो, <clears throat> कुछ इस तरीके से बनी हुई होंगी आपकी बीटा प्लेटेड शीट्स, दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट काम करेंगे, alpha helix and beta pleated. तो ये हो गया। थर्ड आता है टर्शरी स्ट्रक्चर। अब टर्शरी स्ट्रक्चर में क्या होगा, देखो हमने सेकेंडरी बना लिया, प्राइमरी बना लिया, उनको तोड़ना नहीं है, उनको एज इट इज रखना है, ये चीज ध्यान रखिएगा, ये लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो रहा है, ठीक है। तो उनको साथ में रखते हुए हमें फिर से फोल्डिंग करा देनी है, और जो तीसरी बार आप फोल्डिंग कराएँगे उसमें एक नया बॉन्ड बनेगा, वो जो तीसरी फोल्डिंग है उसको टर्शरी स्ट्रक्चर कहा जाता है। From further folding of the secondary structure, hydrogen bond, electrostatic bond, disulphide linkage और वैन डर वाल फोर्स, चार हैं आपके पास। कौन कौन सी? सबसे पहले एच बॉन्ड कहाँ बना, दिखा दिया मैंने। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस बना, बनेगा, डाइसल्फाइड लिंकेज बनेगा और इसी के साथ वैन डर वाल फोर्स बनेगा, जिसकी मदद से ये जो पूरा का पूरा टर्शरी स्ट्रक्चर है ये स्टेबलाइज रहेगा, ये टूटेगा नहीं, ठीक है। तो ये होता है आपका टर्शरी स्ट्रक्चर। इसकी वजह से हमारे पास दो चीजें और निकल कर आती हैं। It give rise to the two major molecule shapes called, सबसे पहला है फाइब्रस, दूसरा है ग्लोबुलर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं difference between fibrous and globular proteins. देखो सिंपल सी बात है, पर्पस क्या है, ये स्ट्रक्चरल प्रोटीन है, यानी कि ये हमारी बॉडी में जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ना उनमें प्रेजेंट होता है फाइब्रस प्रोटीन। ये है एक स्ट्रक्चरल प्रोटीन और ये है एक फंक्शनल प्रोटीन। फंक्शनल प्रोटीन्स क्या मतलब है कि ये बॉडी में काम करते हैं, है ना, और ये स्ट्रक्चर बनाते हैं, दोनों का रोल अलग-अलग होता है। फिर एग्जाम्पल की बात करें तो आप याद करिए, मैंने अभी आपको बताए थे अभी थोड़ी देर पहले कि स्ट्रक्चरल प्रोटीन कौन-कौन से होते हैं, जैसे कैरेटीन है, है ना, कोलेजन है, जैसे आपके पास इलास्टिन है, फाइब्रिन है, ये सब क्या है, these all are structural protein. और फंक्शनल की बात करेंगे, हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन, इंसुलिन, ये सब क्या है, these all are globular protein. Haemoglobin का क्या काम है, O2 कैरी करने का।
ठीक है, मायोग्लोबिन का भी यही काम है। इंसुलिन का क्या काम है? शुगर लेवल को कम करने का। एंजाइम कैटलाइज करते हैं रिएक्शंस को। तो these all are functional protein. Shape की बात करें तो फाइब्रस, क्लास में दो दोस्त हैं, एक मोटू एक पतलू। तो जो पतलू है लंबा भी होगा पतला भी होगा, वो फाइब्रस होता है। ग्लोब्यूलर यानी कि गोल मोलू होगा, छोटा होगा हाइट में छोटा सा होगा और इसी के साथ वो थोड़ा सा सर्कुलर होता है। तो ऐसे आप याद कर सकते हो ग्लोबुलर प्रोटीन को। सीक्वेंस ऑफ एसिड की बात करते हैं कि इसके अंदर एसिड्स का जो सीक्वेंस है वो कैसा होगा। तो याद रखिएगा कि जो अमीनो एसिड का सीक्वेंस है वो रिपीटेटिव होगा। फॉर एग्जाम्पल कि ये वैलीन है, फिर से वैलीन आ जाएगा, फिर से वैलीन आ जाएगा, मतलब रिपीटेटिव यूनिट्स है अमीनो एसिड की। लेकिन जो आपका ग्लोबुलर प्रोटीन होता है यहाँ ऐसा नहीं होगा, यहाँ इरेगुलर होता है। क्या मतलब है इरेगुलर का? कि पहले आइसोल्यूसिन आया, मेथियोनिन आया, उसके बाद ल्यूसीन आ गया, फिर दोबारा से वैलीन आ गया। ठीक है, तो ये इरेगुलर स्ट्रक्चर किसका होता है? ग्लोबुलर का। रेजिलियंस की बात करें तो ये आ, कम सेंसिटिव होते हैं, जैसे अल्कलाइन नेचर हो जाए, पीएच हो जाए, पीएच इधर उधर हो गया, टेम्परेचर इधर उधर हो गया, तो ये कम रेजिस्टेंस होते हैं आपके फाइब्रस प्रोटीन। लेकिन जो ग्लोबुलर प्रोटीन होता है, अब आप मोटू को, यानी कि जो क्लास के अंदर मोटा बच्चा होता है वो इतनी जल्दी रोता नहीं है, है ना, उसको आप कहते रहिए कि मोटू है मोटू है, लेकिन उसको फर्क नहीं पड़ता है। तो यही चीज यहाँ पर भी है। ग्लोबुलर में आप पीएच बदलिए, आप टेम्परेचर बदलिए, आप अल्कलाइन मीडियम कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस पे। लेकिन जो फाइब्रस है उस पर फर्क पड़ जाता है। सॉल्युबिलिटी की बात करेंगे तो ये इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में and these are soluble in water. ठीक है, ये है difference between fibrous and globular protein. Last part पे चलते हैं, उससे पहले आप स्ट्रक्चर देख लो कि ये फाइब्रस है ये ग्लोबुलर, कुछ आ, दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। Next and last is a quaternary structure. देखो अब सारी चीजें आपने कर ली हैं, आपने प्राइमरी स्ट्रक्चर बना लिया, आपने सेकेंडरी बना लिया, टर्शरी बना लिया, क्वाटरनरी में सब कुछ ऐड कर दो। Primary plus secondary plus tertiary, जब इनकी आगे फिर से फोल्डिंग की जाएगी, फिर से इनको तोड़ा मरोड़ा जाएगा, तो आपके पास जो स्ट्रक्चर आता है वो है क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। ठीक है, देखो the quantity and order of numerous folded protein subunits into, into a multi subunit complex and described by a protein quaternary structure. जो मैंने अभी करा है ना, फोल्डिंग प्राइमरी की भी, सेकेंडरी की भी, टर्शरी की भी। फर्दर फोल्डिंग अगर आप करते जा रहे हो, एक सिंपल प्रोटीन से आपने बड़ा ही कॉम्प्लेक्स प्रोटीन का जो फॉर्मेशन है वो कर दिया, तो वो जो कॉम्प्लेक्स प्रोटीन होता है वो होता है टर्शरी प्रोटीन। ठीक है, it ranging from simple dimers to huge homo oligomers as well as complexes with fixed और वेरिएबल कंपोनेंट काउंट। ये सिंपलेस्ट भी हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास वेलिन आया जा रहा है, आया जा रहा है, मेथियोनिन है, उसके बाद आइसोल्यूसिन है, ठीक है, ये हो गया आइसोल्यूसिन। फॉर एग्जाम्पल कुछ भी मान लो, आपके पास इतने सारे अमीनो एसिड है, तो अगर ये है, ये भी एक आपका टर्श क्वाटरनरी स्ट्रक्चर है। लेकिन अगर मैं वेलिन, मेथियोनिन, आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन इसी तरीके से दूसरे भी अमीनो एसिड को जोड़ती चली जाऊं तो ये भी एक क्वाटरनरी स्ट्रक्चर ही बनाएगा, चाहे वो सिंपल हो चाहे वो कॉम्प्लेक्स हो। ठीक है, तो सिंपल से लेकर आसान से आसान और इसी के साथ भारी से भारी जितने भी आपके पास स्ट्रक्चर्स बनते हैं फर्दर फोल्डिंग से, वो सब क्या होते हैं, these all are quaternary structure. ठीक है, तो ये हो गया है कंप्लीट आपका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन भी हो गया, उसके साथ ही साथ हमने देख लिया अमीनो एसिड्स क्या होते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक काफी चीजें हमने कर ली हैं। अब बात करते हैं डीनेचुरेशन और रीनेचुरेशन की। क्या होता है डीनेचुरेशन? देखो कि आ, ये एक पेन है, इसको मैं खोल के अलग अलग कर दूं, ठीक है, इस पेन को खोल के इसका रिफिल अलग निकाल दूं, इसकी जो पिन है वो अलग निकाल दूं, पीछे की कैप अलग निकाल दूं, आगे की कैप अलग निकाल दूं, तो ये हो गया डीनेचुरेशन, यानी कि एक नेटिव स्ट्रक्चर को आप तोड़ रहे हो। आप बहुत सारी चीजों की मदद से तोड़ सकते हो, आप उसका पीएच बदल सकते हो, आप टेम्परेचर बदल सकते हो, आप रेडिएशंस की मदद से ये चीज कर सकते हो, हीट की वजह से कर सकते हो। ठीक है, तो ये जो आपका नेटिव स्ट्रक्चर को तोड़ने का काम होता है, this is known as denaturation of protein. Process of losing secondary, tertiary and quaternary structure. आप प्राइमरी को नहीं तोड़ सकते हो ना आप, ये है प्राइमरी स्ट्रक्चर, तोड़ लो उसको, क्या तोड़ोगे इसके अंदर से, तोड़ोगे दो प्रोटीन निकल कर आ जाएंगे आपके पास, एक प्राइमरी था दो हो जाएंगे, लेकिन वो टूटेगा नहीं क्योंकि वो सिंपलेस्ट है, है ना, इतना तो दिमाग लगाना चाहिए। रीनेचुरेशन की बात करें तो मैंने पेन अगर वापस से जोड़ दो, मैं वापस रिफिल डाल दूं, मैं पीछे की कैप लगा दूं, आगे की कैप लगा दूं, सारी चीजें जोड़ दूं, तो ये रीनेचुरेशन की कैटेगरी में आएगा, है ना। जो स्ट्रक्चर आपने तोड़ा था अगर आप उसको दोबारा से बना सकते हो तो वो रीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन होता है। ठीक है, अगर आप डीनेचुरेशन करते हो तो उसी के साथ साथ, अच्छा अगर मैंने पेन को तोड़ दिया तो क्या मैं उसके से इससे काम कर पाऊंगी? नहीं। उसी तरीके से अगर आप प्रोटीन को तोड़ दोगे तो उसके जो बायोलॉजिकल फीचर्स है, उसका जो काम है वो रुक जाएगा, वो काम करना छोड़ देगा और यहाँ पर वापस वो सारे काम को दोबारा से करना स्टार्ट कर देगा। यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो भी स्ट्रक्चर है, नेटिव स्ट्रक्चर है, थ्री डी स्ट्रक्चर है, उसको आप तोड़ रहे हो, यहाँ पर आप वापस उसको बना रहे हो, है ना। पॉलीपेप्टाइड चेन के अंदर जो भी लिंकेजेस होते हैं सबको तोड़ते हैं हम डीनेचुरेशन में, दोबारा से किसमें बनाते हैं, दोबारा से इंटरेक्शन करवाते हैं रीनेचुरेशन में। चलिए अब बात करते हैं कि किन किस की, किस किस की मदद से आप डीनेचुरेशन का प्रोसेस जो होता है उसको कर सकते हैं। सबसे पहला है denaturation by change in pH. अब आप सभी लोग को पता है कि प्रोटीन्स एक स्पेसिफिक पीएच में काम करते हैं जिसको ऑप्टिमम पीएच कहा जाता है, ठीक है, ऑप्टिमम पीएच। अब इस पीएच में अगर आपने बदलाव ला दिया, फॉर एग्जाम्पल पेप्सिन। अब ये जो पेप्सिन होता है आपके पास एंजाइम है, लेकिन हम हम सब जानते हैं कि ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स, ठीक है। तो ये जो पेप्सिन होता है किसमें काम करेगा, ये एसिडिक मीडियम में काम करता है, ठीक है। एसिडिक मतलब इसका पीएच लेवल काफी कम होता है एचसीएल की मदद से। अब अगर आप इसको कहीं और भेज देंगे कि भैया आप यहाँ से जाइए, आप अल्कलाइन मीडियम में जाइए जहां पर पीएच ज्यादा है, तो ये चला तो जाएगा लेकिन ये अपना काम छोड़ देगा, ठीक है, इसके स्ट्रक्चर में बदलाव आ जाएगा, ये टूट जाएगा। तो ये सारी चीजें होती हैं पीएच में बदलाव करने से। उसके बाद आता है केमिकल डीनेचुरेशन, यानी अगर आप किसी भी केमिकल की वजह से डीनेचुरेशन करवा रहे हैं, this is known as chemical denaturation. And last is heat and radiation के थ्रू किया जाने वाला डीनेचुरेशन। हीट में क्या होगा, टेम्परेचर बदल जाएगा। सबको ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए, हमें आपको हम सबको ऑप्टिमम टेम्परेचर की जरूरत होती है। ज्यादा ठंड होती है तो हम शिवर करने लगते हैं, ज्यादा गर्मी होती है तो स्वेटिंग आने लगती है। तो हम सब क्या चाहते हैं कि एक नॉर्मल टेम्परेचर बना रहे। इसी के साथ रेडिएशन, रेडिएशन यानी यूवी रेडिएशन हो गई, एक्सरेज हो गई, इन सब की मदद से भी डिनेचुरेशन का जो प्रोसेस है वो परफॉर्म किया जाता है। नेक्स्ट एंड लास्ट जो इस, इस क्लास का, इस चैप्टर का टॉपिक है वो है ट्रांसअमीनेशन एंड डीअमीनेशन। अब पहले ट्रांसअमीनेशन की बात कर लेते हैं। देखो ट्रांस यानी कोई चीज ट्रांसपोर्ट हो रही होगी, अमीनेशन यानी कि अमीनो ग्रुप से रिलेटेड होगा। तो हम सब जानते हैं कि अमीनो एसिड के अंदर अमीन ग्रुप भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अगर आप उस ग्रुप को उठाकर एक अमीनो एसिड से दूसरे ग्रुप पे या फिर दूसरी कहीं जगह कीटो एसिड पे भेज रहे हो या कहीं भी भेज रहे हो, ये कहलाता है trans amino acid, trans amination, ठीक है। डीअमीनेशन की अगर मैं बात करूं तो अगर आप एक अमीनो एसिड से रिमूव कर रहे हो किसी भी अमीनो ग्रुप को, that is known as deamination. De यानी हटाना, ठीक है, अमीनेशन मतलब अमीनो ग्रुप को, तो वो होता है डीअमीनेशन। ट्रांसअमीनेशन क्यों किया जाता है? क्योंकि हमें जरूरत है असेंशियल अमीनो एसिड की, तो sorry non essential amino acid की, जो कि बॉडी के अंदर ही बनते हैं। तो इस चीज के प्रोसेस के फॉर्मेशन के लिए किया जाता है आपका ट्रांसअमीनेशन। लेकिन जो डीअमीनेशन का प्रोसेस होता है ये एक्सेस प्रोटीन को तोड़ने में काम करता है, ठीक है, involve in the breakdown of excess protein. तो ये लिख लीजिएगा, involve In the breakdown of excess proteins. अब कहाँ होंगे, अकरेंस क्या है, तो occurs in all cells of the body, क्योंकि अमीनो एसिड तो हर जगह ही बनते हैं। और इसी के साथ ये लिवर में होता है डीअमीनेशन, जहां पर आप चीजों को तोड़ते हैं। आप खुद ही सोचिए कहाँ टूटता है अमीनो एसिड, लिवर में, है ना, तो ये वहां होगा। उसके बाद बात करते हैं कि क्या-क्या, अ, जो एंजाइम है वो इन्वॉल्व होंगे। तो सिंपल सी बात है, ट्रांसअमीनेशन है तो कौन सा होगा, ट्रांसअमीनेज होगा या फिर अमीनो ट्रांसफरेज होता है, ठीक है। इसी के साथ यहाँ पर डीअमीनेज कैटालाइजेस डीअमीनेशन, तो दो एंजाइम आ गए ट्रांसअमीनेशन में और डीअमीनेशन में। एग्जैक्ट क्वेश्चन यहीं से उठता है। बताइए ट्रांसअमीनेशन में कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व होता है या डीअमीनेशन में कौन सा एंजाइम इन्वॉल्व होता है, तो आपको आंसर पता होना चाहिए कि कौन सा होगा। Result in an exchange of an amino group with a keto group, यही तो मैंने बताया, ट्रांसफर हो रहा होगा, है ना, हटाया नहीं जा रहा है, ट्रांसफर हो रहा है, एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा रहा है, उसको पूरी तरीके से रिमूव नहीं किया जाता है ट्रांसअमीनेशन में। और यहाँ पर result in the elimination of ammonia, पूरी तरीके से जब आप एक अमीनो ग्रुप को रिमूव कर देते हैं वो होता है डीअमीनेशन में। उसके बाद glutamic acid is the main group of the amino acid, और यहाँ पर glutamic acid is the primary form of amino acid, ठीक है। ये पूरा स्ट्रक्चर नहीं होगा, प्राइमरी फॉर्म होगा खाली, और ये रिवर्सिबल होता है, परंतु डीअमीनेशन कभी भी रिवर्स नहीं किया जा सकता। अगर आपने हटा दिया, हटा दिया, बात वही खत्म। दोबारा से ऐसा नहीं है कि अरे हमने तो गलत, गलती से हटा दिया दोबारा से ऐड कर दो, ना भैया ऐसा नहीं होगा। एक बार आपने पूरा अमीनो ग्रुप किसी भी अमीनो एसिड से हटा दिया तो वो पूरी तरीके से रिमूव कर दिया जाता है, फिर दोबारा आप उसको ऐड नहीं कर सकते हो। ये डीअमीनेशन होता है कि वो कभी भी रिवर्स नहीं किया जा सकता, ठीक है। और इसी के साथ हमने कंप्लीट कर लिया है अपना प्रोटीन का वन शॉट। I hope सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी आपको। तो, अ, मिलते हैं एक नए चैप्टर के वन शॉट के साथ। आप तब तक बने रहिएगा Pharmacy India के साथ, क्योंकि डरने की है क्या बात जब Pharmacy India है आपके साथ। Stay safe, thank you.